अब जो जनरल एक्वेशन है सर्कल की हम जनरल एक्वेशन देख रहे हैं यह कैसे बनेगी आपको याद होगा x-h² प्लस y-k² a² या r² इसको कर दीजे यह हमने एक्वेशन देखे थी अब हम जानने की कोशिश करेंगे की एक्वेशन जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है x² प्लस y² प्लस 2gx प्लस 2fy प्लस c बराबर 0 यह equation है circle की जिसका center है minus g और minus f और यह center हो गया और radius इसका है under root g square plus f square और minus c तो यह कैसे बनेगा इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा देखें इसी equation को हम फ़ड़ा फिर बदल करेंगे कैसे x square साथ में आपका 2g x हो गया जिवला term और तीसरा term हम ले रहे हैं इसमें g square क्या term लेंगे g square तो अगर मैं यहाँ पर g square लेता हूँ तो मुझे यहाँ पर भी g square जोड़ना पड़ेगा यानि कि इस equation में g square जोड़ेंगे तो यहाँ पर भी g square जोड़ना पड़ जाएगा तो यह हो गया आपका g square इसके साथ चलिए यह वाला x का term हो गया अब आईए y वाले पर y square तो यहाँ से ले लिया और 2fy हाँ से ले लिया यह हो गया अब हम इसमें जोड़ना चाह रहे हैं f square अब f square यहाँ जोड़ेंगे यहाँ भी जोड़ना पड़ेंगे क्योंकि हम यह extra जोड़ रहे है यह हो गया अब यह जो term है यह क्या हुआ यह हुआ x plus g का whole square यह जो term हुआ यह क्या हुआ y plus f का whole square और यह वाला जो term हमने यहाँ पर g square plus c square यह c था तो इसको यहाँ लाना पड़ेगा यह यहाँ पर बना g square plus f square और यहाँ minus c तो यह minus c हो गया यह term आ गया अब इसको square के तरह करेंगे क्योंकि हम जानते हैं यहाँ में square जैसा term चाहिए इसको under root कर देंगे और इसका square कर देंगे तो एक ही बात हो गई यह जो x plus g है इसको हम लिख सकते हैं x minus of minus g ऐसी यहाँ पर minus of minus f कर सकते हैं और यह बराबर हो गया g square plus f square minus c under root whole square चलिए इस equation को और इस equation को मैच कराईएं क्या आपको common दिख रहा है h क्या है यहाँ पर minus g h हो गया minus g k क्या हो गया minus f यह हो गया a square क्या हो गया यह square हो गया यानि कि a क्या हुआ यह यह radius करें यह वाँ g square plus f square minus c और यही हमें प्रूव करना था कि अगर कोई आपके पास इस तरीके की equation हो x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c equal 0 तो यह जो form है यह इसी form का representation है एक तरीके से जिसमें center होगा minus g और minus f यह आप यह कहें coefficient जो x का है उसका coefficient x का क्या है 2g है इसको 2 से divide करें और minus कर देज़े यह यह minus half coefficient of x इसी तरीके से minus f क्या है यहाँ पर लिज़े 2fy 2fy इसमे अगर आपको यह coefficient निकालना है तो 2f है इसका 2f और 2f है और यह यह minus f है तो इसको कैसे करेंगे minus half से मनिपलाय कर देज़े तो minus f बन जाएगा इसका मतलब यह हो गया कि इसका जो भी आपका coefficient है y का coefficient y उसका minus half करना है और radius क्या है यह a square a square है यह तो radius क्या हो जाएगा आपका या a कर दिए जो जाएगा under root g square plus f square minus c यहने half coefficient of x इसका whole square half coefficient of y इसका whole square minus constant term यह वाली equation आपको पकड़ के चल लिए तो यह हमने एक नई equation बना दी इसके बारे में और थोड़ा जानकार ने लेंगे जानकार यह है कि जो यह term है आपका g square plus f square minus c यह हम कह रहे हैं कि यह हमारा radius है ठीक हम कह रहे हैं कि radius जो है या radius square यह है और radius क्या होगा under root of this तो यह वाला जो term है अगर क्योंकि under root के अंदर आने वाला है आर अगर निकालना चाहें तो यह under root के आएगा तो यह वाला जो term है g square plus f square minus c अगर यह greater than 0 है तो इसका मतलब क्या है कि radius circle का क्योंकि आप जैसी r करेंगे मैं इसको मालने जो k मालने ता हूँ तो k under root हो जाएगा तो under root के अंदर जो भी चीज़ आईगी तो अगर radius क्या आएगा अगर k आपका negative है हम क्या रहे है यह greater than 0 है तब क्या है इसका मतलब यह बिल्कुत सही है greater than 0 मतलब root निकलेगा इसका मतलब radius जो है आपका real है और circle भी फिर real होगा अगर यही पर यह जो r equals under root k मैंने लिखा यानि कि यह वाले जो term है इसको k लिख देते है k अगर आपका mileage जो 0 है तो इसका मतलब क्या है जो circle है वो point circle है यानि ऐसा कोई circle नहीं होगा बिल्कुल एक point circle होगा और यहाँ k को अगर मैं negative दे दूँ यानि g square plus f square minus c इसको हम less than 0 कर दे इसको k बुलता हूँ मैं अगर k मान लेते है lesson 0 है इसका मतलब यह है कि circle इसका मतलब यहाँ पर negative है यह imaginary term है तो circle आपका imaginary हो जाएगा circle imaginary है लेकिन इसका जो center है वो तो real होगा तो ऐसा circle इसको हम कहते हैं imaginary circle क्योंकि इसको हम draw नहीं कर सकते हैं इस तरीके के तो एक बार और मैं इसके special features आपको बता देता हूँ x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c बराबर 0 तो इसमें पहली चीज़ तो यह है कि x और y में यह equation quadratic है जो coefficient है x का वो coefficient y के बराबर है इसका मतलब यह है कि जब हम problem solve करेंगी और x के सामने कुछ है y के सामने कुछ है तो आपको यह x और y के सामने unity लाना पड़ेगा one लाना पड़ेगा तभी आप जो जो अभी हमने discuss किया वो इसमें लगा पाएंगे तो इसके x square और y square के जो coefficient है वो unity है और यहाँ पर देखिएगा कोई भी term x y वाला नहीं x square है या x है y square है या y है x y वाला term नहीं है इसमें यानि coefficient x y का 0 है और इसमें कुछ तीन आपके constants है कौन-कौन से है एक जी ये f और c f, g और c ये तीन आपके constant हो गए अगर मैं मालने जीए ये circle represent करेगा जी हाँ कैसे करेगा अब पूरी equation को a से divide कर दीज़े तो क्या मिलेगा x square प्लस y square क्योंकि a यहाँ पर है सब को a से divide किए तो यहाँ पर क्या आजएगा 2 g by a x प्लस यहाँ पर 2 fy है 2 fy क्योंकि a से divide कर रहे है तो यहाँ a आ जाएगा प्लस c के साथ दी नीचे आ जाएगा c by a ब्रापर 0 तो अब यहाँ पर coordinate क्या हो जाएगे center के हमने पहले क्या लिया था minus g और minus f यहाँ पर क्या हो गया यह हो जाएगा minus g by a और minus f by यह center हो गया पीछे से correlate करना आपको और radius क्या हो जाएगा इसका आपको याद है g square प्लस f square minus c था प्लस divide by a कर दीजे तो आप कर देंगे g square by a square minus f square by a square minus c by a यह हो गया आपका तो यह कुछ इसमें चीजे थी जो हमें discuss करनी पड़ती है जैसे इसमें बहुत सारे चीज़ आएंगे जैसे कौन cyclic circle है और इस तरी की miscellaneous हमारे problems भी आएंगी अब मैं आपको बताना चाहता हूँ diameter of a circle diameter इसमें मैं पहले आपको बताऊँ कि इसमें आपको diameter तो पता ही है एक circle लीजे और circle का center point है यहां से एक line खीज दीजे जाएं circumference को मिल जाएगी यह आपका diameter हो जाएगा हर एक diameter center से पास होता यह तो आपको पता ही है लेकिन हम इसमें जो चर्चा करने जा रहे हैं वो यह है कि जो equation है circle की drawn on the straight line joining the two points x1, y1, x2, y2 as diameter is this अब हमारे पास क्या है यह x1 और y1 है यह end point हो गया यह x2, y2 यह end point हो गया यहने कि हमारे पास दो line की दो point जिसे एक line गुजर रही है उसके end point है ऐसे यह point यह point एक circle जो इन दोनों से गुजरता है बनी बात है कि यह तो diameter हो जाएगा इस circle की equation कैसे आएगी इसको हम निकालने की चर्चा कर रहा है अब इसमें एक चीज वे आपको बता दू कि जब भी हम कोई भी point यहाँ जोडते हैं यह point और यह point किसी भी यह हम पहले सीख चुके है कि कहीं भी जब diameter पे हम एक point लेते हैं और इसको जोडते हैं माली जही यह आपका xy है तो आप जब जोड़ेंगे इसको और इसको तो यह जो angle बनेगा यह 90 degree बनता है तो हम इसमें एक काम कर सकते हैं इसका slope निकालने m1 कह दे इसका slope निकालने m2 कह दे दूनों को multiply करके minus 1 कह दे इसके equation आती है कर नहीं आती है तो m1 देखते हैं क्या आता है m1 m1 क्या करेंगे हम जानते हैं line की हम m कैसे निकालते है y minus y1 y x minus x1 यह m1 हो गया m2 निकालना है तो कैसे निकालेंगे इसको देख लीजिए इसमें भी ऐसे करेंगे y minus y y2 और x minus x2 अब यह angle 90 degree है diameter पे जब भी एक angle होता है किसी भी circumference से points जोड़ दीजे यह 90 degree होता है इसका मतलब है m1 into m2 बराबर minus 1 होता है क्योंकि 90 degree है तो दोनों का मिल्ट मंडिप्लाय कर देते हैं यानि y minus y1 by x minus x1 इसको multiply कर रहा हूं मै y minus y2 बराबर x minus x2 से और इसको minus 1 कर रहे है अब यह जो denominator है इसको यहां ले जाए है y minus y1 y minus y2 बराबर यह negative में है x minus x1 यहां पर आएगा और x minus x2 यहां जाएगा अब इस minus को यहां ले जाएगा तो minus y यह यहां एककाम कर लिए यहां लाके इसको पहले लिखिए क्योंकि x हमेशे पहले आता है x minus x1 और x minus x2 प्लस y minus y1 into y minus y2 बराबर 0 यह जो equation है यह ऐसी equation है circle की जिसमें x1 और y1 और x2 और y2 यह extremities हैं यह कहें coordinates हैं आपके diameter के है तो ऐसी equation बनेगी और ऐसे आप इसको solve करेंगे clear है यह कैसे हमने किया तो यह equation आपको थोड़ी ध्यान रखने पड़ेगी तो एक इसमें छोड़ा सा example लिया जाए इसको इसका example लिए जाते है circle की equation निकालनी है drawn on the intercept made by the line 2x plus 3y equals 6 between the coordinate axis as diameter equation आपकी है 2x plus 3y equals 6 यह हो गया अब यह जो line है जब यह ऐसे intercept पे मिलती है मतलब x और y intercept बना रही है तो जो circle बनाया गया है वो इन दोरों point पे बनाया गया है यहने कि ऐसे कुछ मनाया गया है इस circle की equation निकालनी है तो अगर आपको यह point और यह point मिल जाए तो आपको diameter के point मिल जाएंगे diameter के point मिल जाते हैं तो आपके बाद सीधा formula है तो यह पहले हम देखते ही है x axis पे क्या होगा y axis पे क्या होगा x axis x axis पे y 0 होता तो y को 0 कर दीजे x कितना मिलेगा 2x बराबर 6 x बराबर मिल जाएगा 3 अब x को 0 कर दीजे x 0 करेंगे तो क्या मिलेगा 3y बराबर 6 तो y बराबर मिल जाएगा 6 by 3 2 तो आपको यह पता चले गया कि यहाँ पर यह जो point है यहाँ पर x कितना है आपका 3 और y है 0 और यह कितना है यहाँ पर x 0 है y 2 है तो यह आपके extreme point हो गए equation क्या है आपके पास x minus जैसे मैंने अभी भी बताय था x minus x1 x minus x2 plus y minus y1 y minus y2 बराबर 0 इसमें आपको x1 की जगा रखना है आप इसको किसी को भी दे लीजिए जैसे 3 से होए न इसको x1 y1 माल लीजिए और x2 y2 माल लीजिए तो यहाँ रख देता हूँ x minus x1 क्या है 3 x minus x2 क्या है 0 plus y minus y1 क्या है 0 y2 क्या है y minus 2 0 इसको solve करेंगे तो आपकी equation है कि x square plus y square minus 3 x minus 2 y बराबर 0 यह आपकी question होगे तो इस तरीके सा और भी questions है जिसको हम एक एक करके लेंगे और यह बताने का आपका main मुद्दा यह था कि आप जब question करें तो आपको clear हो कि इसके derivation कैसे हुए या i कैसे है ठीक है चलिए शुक्रिया मेर्बानी आप सबीकी